Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे नॉर्थ कोरिया ने अपने तरफ से 12,000 सोल्जर भेजा है Russia को। अगर हम लोग पास्ट में देखें लास्ट 500 इयर्स में कभी भी हम लोग को ये देखने को नहीं मिला कि कोई नॉन यूरोपियन कंट्री अपने तरफ से यूरोप में सोल्जर भेज रहा है और वही सोल्जर जाके आगे यूरोप में फाइट कर रहे हैं। तो नो डाउट इसके पीछे जो मेजर रीजन है वो है नॉर्थ कोरिया का सपोर्ट Russia के तरफ। प्रेजेंटली Russia का 77% जो जगह है वो आपका एशिया में है और रिमेनिंग जो है वो आपका यूरोप में है। मेजर सिटीज जैसे कि आप सेंट पीटरबर्ग को ले लीजिए या फिर मॉस्को को ले लीजिए, ये आपका यूरोप के पार्ट में पड़ता है। On the other side remaining जो पार्ट है Russia का वो एशिया में है। तो देखा जाए Russia एक ऐसा कंट्री है जिसका कुछ पार्ट जो है ऑब्वियसली एशिया में है, कुछ पार्ट ऑब्वियसली यूरोप में है। तो हम लोग अगर पास्ट में हिस्ट्री में देखें तो हम लोग को पता चलता है कि डिफरेंट टाइम में यूरोप के डिफरेंट कंट्रीज से जो कोई भी उन लोगों के सोल्जर्स होते थे या फिर जो कोई भी उन लोगों के तरफ से बिजनेस करने के लिए इंटरेस्ट होते, वो लोग डिफरेंट लोकेशन में ट्रैवल करते थे दुनिया में डिफरेंट कंट्रीज में, और वहाँ जाके वो लोग अपने तरफ से जो वार है वो छेड़ते थे। मतलब यूरोप के सोल्जर्स बाहर आते थे और दुनिया में हर जगह अपना जंग जो है वो लड़ते थे। मगर प्रेजेंटली ये जो इक्वेशन है ये कम्प्लीटली चेंज हो गया है और एशियन सोल्जर जाके यूरोप में लड़ेगा, वो भी यूरोपियन कंट्री के अगेंस्ट में, वो भी एक दूसरा यूरोपियन कंट्री के लिए। तो नो डाउट ये वन ऑफ द मेजर एक स्टेप है नॉर्थ कोरिया का। और हम, और हम लोग अगर नॉर्थ कोरिया का पास्ट में देखें तो हम लोग को पता चलता है 1950 से 1953 तक जो कोरियन वॉर हुआ था उसमें नॉर्थ कोरियन सोल्जर अपने तरफ से लड़ा था। उसके बाद से तो वो कम्प्लीटली मतलब ऐसा कोई वॉर में पार्टिसिपेट ही नहीं किए और प्रेजेंटली ये लोग यूक्रेन में जाके Russia के तरफ से लड़ेगा। तो नो डाउट इसमें भी बहुत सारा क्वेश्चन अराइज होता है। पहला जो क्वेश्चन है नॉर्थ कोरिया क्यों? दुनिया में इतना सारा कंट्रीज है, वो लोग भी अपने तरफ से अगर चाहता तो Russia को सोल्जर्स भेज सकता था कि भाई हम लोग का सोल्जर्स हम लोग आपको भेज रहे हैं, आप लोग वार में जाइए, मगर नॉर्थ कोरिया क्यों? दूसरा जो क्वेश्चन है कि नॉर्थ कोरिया के जो सोल्जर्स है, नॉर्थ कोरियन सोल्जर्स, क्या वो लोग कैपेबल होंगे आगे जाके यूक्रेन में जिस टेम्परेचर में उन लोग को लड़ना है वो लोग वो लोग अडेप्ट कर पाएगा, या फिर Russia का जो वार टैक्टिस है, Russia जैसे वार लड़ता है या फिर Russia के जो एमुनेशन है, जो भी हथियार है Russia के पास, वो लोग यूज़ कर पाएंगे। तीसरा जो क्वेश्चन है कि भाई नॉर्थ कोरिया का एग्जैक्ट मिलिट्री स्टेटस क्या है, कि नॉर्थ कोरिया अपने तरफ से साउथ कोरिया को भी हैंडल कर रहे हैं, उन लोगों के साथ हमेशा तो कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। उसके बाद नॉर्थ कोरिया अपना जो बॉर्डर है वो भी सिक्योर कर रहे हैं। उसके बाद भी नॉर्थ कोरिया Russia को 12,000 सोल्जर भेज रहे हैं और नॉर्थ कोरिया का कहना है कि अगर ज़रूरत पड़े तो नॉर्थ कोरिया और भी ज़्यादा मिलिट्री Russia को भेज सकता है। तो एग्जैक्टली नॉर्थ कोरिया का मिलिट्री का क्या स्टेटस है। और जो फोर्थ क्वेश्चन है वो है कि इस वार का फ्यूचर क्या है, क्योंकि हम लोग बहुत दिन से देख रहे हैं यूक्रेन और Russia के बीच में वार चला आ रहा है। डिफरेंट टाइम में हम लोग देखें Russia बहुत आगे चल चुका है। उन the other side हम लोग ये भी देखें कि यूक्रेन की तरफ से Russia का भी कुछ पार्ट जो है वो कब्जा लिया है, तो आगे जाके एग्जैक्टली इसका फ्यूचर क्या है। तो चलिए एक एक करके ये सारा क्वेश्चन का आंसर ढूंढने का कोशिश करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है कि नॉर्थ कोरिया क्यों? आज के डेट में अगर हम लोग Russia को देखें तो जब से यूएस ने Russia के ऊपर डिफरेंट टाइप ऑफ जो सैंक्शंस लगाए यूक्रेन वॉर के वजह से, उसके बाद से बहुत सारे जो कंट्रीज है वो Russia के दोस्त नहीं रहा। प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज है जिन लोगों को Russia के साथ दोस्ती करना है, क्यों? क्योंकि इसके पीछे है क्रूड ऑयल। बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज है जहाँ जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा गिर जाता है, जिसके वजह से उन लोगों को मेजर उन लोगों का जो नीड है वो है आपका क्रूड ऑयल। और वो क्रूड ऑयल यूक्रेन वॉर से पहले ये सारा जो कंट्री है वो Russia से ले रहे थे, मगर प्रेजेंटली Russia के ऊपर डिफरेंट टाइप ऑफ सैंक्शंस डाला गया। ऑन द अदर साइड ये जो वेस्टर्न कंट्रीज है ये तो यूएस को भगवान मानते हैं, जिसके वजह से वो लोग आगे आके हिम्मत नहीं दिखा पाए कि भाई हम लोग आगे जाके Russia से कोई क्रूड ऑयल खरीदे। तो नो डाउट Russia को बहुत कोई अनफ्रेंड कर दिया है और Russia का जो फ्रेंड लिस्ट है वो बहुत ही लिमिटेड है। और इस लिमिटेड फ्रेंड लिस्ट में अगर हम लोग देखें Russia के पास गिने चुने कंट्रीज है जो Russia के साथ ये वार में Russia को सपोर्ट कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग इंडिया को ले लें, इंडिया कभी भी Russia का दुश्मन नहीं है। इंडिया Russia के बीच में जो ट्रेड है ये बहुत ही अच्छा चल रहा है। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें Russia इंडिया का एक टाइम का बहुत ही अच्छा डिफेंस पार्टनर है। डिफरेंट टाइम में हम लोग Russia से बहुत ज़्यादा जो एमुनेशंस होते हैं, जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स होते हैं वो भी खरीदते हैं। On the other side India ने कभी भी Russia को ये नहीं कहा कि भाई हम लोग आपके लिए आगे जाके यूक्रेन के साथ लड़ेंगे। तो टू बी वेरी ऑनेस्ट ये इंडिया का नेशनल इंटरेस्ट में नहीं आता है, इसलिए इंडिया नहीं गया। On the other side North Korea एक ऐसा कंट्री है, अगर हम लोग पास्ट में कुछ महीने में ही देखें तो जो कंट्री के हेड्स है दोनों कंट्री के, वो लोग आपस में मिले, वो लोग आपस में डिफरेंट टाइप ऑफ एग्रीमेंट भी साइन किया। आगे जाके नॉर्थ कोरिया के तरफ से बोला गया कि भाई हम लोग जो है हमारे तरफ से आपका हम लोग का जो मिलिट्री है वो प्रोवाइड करेंगे, आप जाके आपके वार फ्रंट में लड़ेगा। और प्रेजेंटली देखा गया है कि यही जो 12,000 सोल्जर्स है नॉर्थ कोरिया का, ये Russia में गए हैं, इन लोगों का ट्रेनिंग हो रहा है और आगे जाके यही सोल्जर्स अपने तरफ से Russia के लिए यूक्रेन के अगेंस्ट में लड़ने वाले हैं। सेकेंड जो क्वेश्चन है कि ये जो 12,000 सोल्जर है ये कैसे आगे जाके लड़ेगा Russia के लिए यूक्रेन में। तो नो डाउट अगर हम लोग देखें Russia का जो वार टैक्टिस है या फिर Russia का जो वार प्लानिंग है या फिर Russia के पास जो हथियार है उसमें बहुत सारे डिफरेंस है कंपेयर टू नॉर्थ कोरिया के पास जो है। मगर ये जो सोल्जर्स है ये कोई आम मतलब इंसान नहीं है, ये लोग ऑलरेडी से ट्रेंड है, इन लोगों को पता है कि युद्ध कैसे लड़ा जाता है। On the other side North Korea इन लोगों को बहुत पहले से ही ट्रेन करके रखे है, जिसके वजह से इन लोगों को अगर कोई भी सिचुएशन आगे जाके अराइज होता है वो अडेप्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके अलावा भी अगर देखा जाए Russia की तरफ से ये सारे जो 12,000 सोल्जर्स हैं इन लोगों को कम्प्लीटली ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जा रहा है। और Russia की तरफ से हो सकता है कि नवंबर फर्स्ट से इन लोगों को जो बैटल फील्ड है वहाँ डिप्लॉय किया जाए, मतलब यूक्रेन में डिप्लॉय किया जाए।
और आप पूछ ही सकते हैं कि भाई इतना सोल्जर्स जाएगा तब तो यूक्रेन का क्या होगा, यूक्रेन का एग्जैक्टली क्या होगा। यूक्रेन अपने तरफ से पहले ही ये बात जो है ये यूएस को पता था। यूएस ऑब्वियसली अपने तरफ से जो मैन पावर है और भी ज़्यादा प्रोवाइड करेगा। जो वेस्टर्न कंट्रीज है, जो लोग यूक्रेन को बैकअप प्रोवाइड करे वो लोग भी अपने तरफ से बैकअप प्रोवाइड करेगा, जिसके वजह से यूक्रेन आगे जाके एक और भी ज़्यादा भयानक बैटलफील्ड में कन्वर्ट हो सकता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है नॉर्थ कोरियन मिलिट्री। आज के डेट में अगर हम लोग देखें नॉर्थ कोरिया के पास जो मिलिट्री है ये दुनिया का फोर्थ लार्जेस्ट मिलिट्री है, लगभग 1.2 million military personnel. On the other side North Korea के तरफ से ही बोला गया है कि लास्ट मंथ में ही नॉर्थ कोरिया के 14 लाख जो यूथ है वो लोग अपने आप को एनलिस्टेड किया है मिलिट्री में। तो नो डाउट नॉर्थ कोरिया के पास आज के डेट में जो मिलिट्री है इसका काउंट जो है ये दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है। ऑन द अदर साइड अगर Russia को ज़रूरत पड़ता है तो नॉर्थ कोरिया अपने तरफ से एक लाख सोल्जर्स भी प्रोवाइड कर सकता है। तो नो डाउट नॉर्थ कोरिया का साउथ कोरिया का जो प्रॉब्लम है या फिर उन दोनों के बीच में जो टेंशन है, जो बॉर्डर का इशू है, वो सब देखने के बाद भी नॉर्थ कोरिया के पास एग्जैक्ट इनफ मिलिट्री है जो अपना नॉर्थ कोरिया का जो बॉर्डर है उसको प्रोटेक्ट कर पाए, साथ ही साथ नॉर्थ कोरिया के मतलब जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो चला पाए, जो भी एडमिनिस्ट्रेशन में मिलिट्री का ज़रूरत होता है वो सब हैंडल कर पाए। और इसके बाद भी नॉर्थ कोरिया का कहना है कि भाई हम लोग अगर Russia को ज़रूरत पड़ेगा तो हम लोग एक लाख जो पर्सनल्स है मिलिट्री पर्सनल्स वो हम लोग प्रोवाइड कर देंगे। मतलब नॉर्थ कोरिया के पास इनफ मिलिट्री पावर है और वही पावर अगर Russia यूज़ कर सकता है तो Russia one of the biggest और one of the largest military power आगे बन पाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि भाई ये जो वार हो रहा है यूक्रेन और Russia के बीच में, इसका फ्यूचर क्या है। प्रेजेंटली हम लोग को पता है कि इस वार में दो कंट्री कनेक्टेड है, मतलब दो कंट्री लिप्त है, एक है आपका Russia, दूसरा है आपका Ukraine. On the other side आज के डेट में यूक्रेन को जो टोटल बैकअप प्रोवाइड करे हुए वेस्ट, मेनली जो इन सब में मेजर है वो है आपका यूएस। यूएस के तरफ से जितना जल्दी जितना सारा जो एमुनेशन है, जो मैन पावर है, जो भी चाहिए सब कुछ यूक्रेन को प्रोवाइड किया जा रहा है। इसके अलावा भी अगर आज के डेट में आप देखिए यूके ने अपने तरफ से बोला है कि भाई यूक्रेन को हम लोग ये सब प्रोवाइड नहीं करेंगे, तो वो एक छोटा मोटा है कि यूके ने अपने तरफ से एक अलग स्टैंड लिया है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए Russia के पीछे जो कंट्रीज है आज के डेट में वो है आपका नॉर्थ कोरिया, नो डाउट। इसके अलावा भी अगर हम लोग चाइना को देखें, ईरान को देखें, ये सारा कंट्रीज भी Russia को बैकअप प्रोवाइड कर सकते हैं, मगर Russia इन लोगों से बैकअप ले रहा है या नहीं कंप्लीटली डिपेंड करते हैं Russia के ऊपर, क्योंकि Russia का खुद का जो मिलिट्री है ये वन ऑफ द लार्जेस्ट है दुनिया में। हम लोग को जैसे पता है कि यूएस में इलेक्शन होने वाला है, अगर ये इलेक्शन में ट्रंप जीत जाता है तो हो सकता है कि ये जो वार है ये और ज़्यादा ना खींचे, क्योंकि ट्रंप जो है वो ज़ेलेंस्की को इतना ज़्यादा स्पून फीड नहीं करेगा। ट्रंप क्लीन एंड क्लियर बोल देगा कि भाई ये जो तो वार है तुम्हारा वार है, जितना हो सके हम लोग ने कर लिया है, अब आगे जाके तुम सब मान लो।
इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें कि कमला हैरिस जीतता है और ये अगर वार नेक्स्ट लेवल पे जाता है, मतलब यूएस अगर Russia के अगेंस्ट में डायरेक्टली इन्वॉल्व हो जाता है, तो यूक्रेन जो है वो आगे जाके एक बैटल फील्ड में कन्वर्ट होगा। क्योंकि अगर यूएस डायरेक्टली इन्वॉल्व हो जाता है तो नो डाउट ये जो वार है एक साइड में रहेगा नेटो और दूसरा साइड में रहेगा क्रीन। क्रीन मतलब चाइना, Russia, ईरान और नॉर्थ कोरिया। तो नो डाउट हम लोगों को यूक्रेन एक ऐसा बैटलफील्ड देखने को मिलेगा इन फ्यूचर में जहां डिफरेंट कंट्रीज एक दूसरे के साथ लड़ने वाले हैं। इसका नेक्स्ट लेवल, इसका नेक्स्ट लेवल होगा वर्ल्ड वॉर। अगर इतना सारा कंट्रीज इन्वॉल्व हो जाता है तो नो डाउट Russia के पास भी और भी ज़्यादा कंट्रीज Russia को भी सपोर्ट करेगा अगेंस्ट यूएस, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कंट्रीज है जो लोग वेस्ट को लेकर परेशान है, मगर वेस्ट को लेकर लोग कुछ मुंह नहीं खोलते। ऑन द अदर साइड अगर दुनिया में इस लेवल पर वार होगा तो Russia को भी बहुत सारा कंट्रीज का सपोर्ट मिलेगा। ये जो क्रीन है ये और भी बढ़ सकता है और आगे जाके एक वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट हो सकता है। तो अभी अगर हम लोग देखें one of the major step जो है वो है यूएस इलेक्शन। यूएस इलेक्शन डिसाइड कर सकता है कि ये जो वार है इसका फ्यूचर क्या है। ऑन द अदर साइड अगर यूएस इलेक्शन में ऐसा कुछ आता है रिजल्ट जिसमें हम लोग को देखने को मिलता है कि ये वार अगर नेक्स्ट लेवल पे जाएगा तो no doubt at that point of time सबसे ज़्यादा जो लॉस होगा वो है आपका यूक्रेन का। कोई भी कुछ करेगा वो यूक्रेन को बैटलफील्ड में ही कन्वर्ट होना पड़ेगा और यूक्रेन कंट्री ऐसे ही खत्म है Russia के अटैक की वजह से। आगे जाके वो कंट्री क्या हालत होगा आपको पता ही है। हम लोग को पास्ट में ऐसा बहुत सारा कंट्रीज देखने को मिलता है जिस कंट्रीज को दूसरा कोई कंट्री यूज़ करके पूरा ख़त्म कर दिया है और अपना प्रॉफिट गेन कर लिया। हो सकता है कि यूक्रेन आगे एक ऐसा कंट्री भी बन सकता है। तो आप क्या सोचते हैं कमेंट कीजिए, क्योंकि आपका जो सोच है वो मैटर करता है और आप अगर कमेंट करते हैं तो ऑब्वियसली मैं उसको पढ़ता हूँ, मैं आपको रिप्लाई भी दूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि आपका जो कमेंट है ये मुझे जानना चाहिए, क्योंकि आप अगर ये वीडियो में इंटरेस्टेड है तो आपका कमेंट मैटर करता है। ऑन द अदर साइड अगर ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L में चाहिए। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारे वीडियोस है, जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आपका लाइफ में जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा आपका जो टेस्ट है उन तक पहुंचेगा और हम लोग जैसे जो क्रिएटर है हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहेगा। जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा। वीडियो डिफरेंट टाइम में आता रहता है हर रोज़, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।